आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, the question is there is a certain relationship between figure first and second. Establish a similar relationship between figure third and fourth by selecting a suitable figure from the given option that will replace the question mark in figure 4. तो बेसिकली बताना है इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन आएगा। और यहाँ पे बोला गया है कि फर्स्ट और सेकंड के बीच में एक रिलेशनशिप फॉलो हो रहा है, वही same relationship third and fourth figure में भी फॉलो हो रहा है। उसी रिलेशनशिप को ध्यान में रखते हुए हमें बताना है इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड के बीच में क्या रिलेशन है, ये जो सेकंड वाला जो फिगर यहाँ पे दे रखा है, ये सेकंड वाला जो फिगर है ये कंप्लीटली एम्बेडेड है फर्स्ट फिगर में। कैसे? ये यहाँ पे इस तरीके से कंप्लीटली एम्बेडेड है, तो इसका मतलब फोर्थ फिगर में एक ऐसा ऑप्शन आएगा जो कि कंप्लीटली एम्बेडेड होगा थर्ड फिगर में। ठीक है, अगर यहाँ पे हम ऑप्शन ए में जाते हैं तो ऑप्शन ए में क्या ये वाला जो फिगर है ये क्या कंप्लीटली एम्बेडेड है थर्ड फिगर में? नहीं, इसलिए ऑप्शन ए रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ फिर उसके बाद हम गए ऑप्शन बी, बी में, तो यहाँ पे ये वाला जो फिगर है क्या ये फिगर थ्री में एम्बेडेड है? तो यहाँ पे देखते हैं ये वाला जो ऑप्शन है ये इधर कंप्लीटली एम्बेडेड हो रहा है, तो मतलब जो सेकंड ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट आंसर है। ठीक है, ऑप्शन सी में गए तो क्या ये वाली जो फिगर है ये एम्बेडेड है थर्ड फिगर में? नहीं, इसलिए रिजेक्ट हो जाएगा। और डी वाला भी रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये भी एम्बेडेड नहीं है इसमें। तो करेक्ट आंसर है option B. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।